Rajasthan के मुख्यमंत्री ashok gehlot ने कहा है कि प्रदेशवासियों को बाड़मेर के पचपदरा में स्थापित की जा रही रिफाइनरी की सौगात 4 साल के अंदर ही दे दी जाएगी। गहलोत ने 8 जनवरी को rajasthan रिफाइनरी एवं पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स की प्रगति की समीक्षा बैठक में ये बात कही। सीएम गहलोत ने कहा है कि रिफाइनरी के काम को पूरी रफ्तार देते हुए इसे HPCL की ओर से निर्धारित समय सीमा साल 2022 तक पूरा करना राज्य सरकार की प्राथमिकता है। उन्होंने राज्य सरकार और HPCL के अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि प्रदेशवासियों की रिफाइनरी का जो काम पिछले 5 साल में पूरा नहीं हो सका, उस काम को रिकॉर्ड समय में पूरा कर rajasthan की जनता का सपना साकार करने का संकल्प लें। सीएम गहलोत ने कहा है कि रिफाइनरी पूरे पश्चिमी rajasthan के लिए विकास की धुरी साबित होगी। उन्होंने कहा है कि रिफाइनरी की स्थापना से पचपदरा समेत पूरे क्षेत्र की जनता को इसका फायदा मिलेगा। सीएम गहलोत ने कहा है कि पचपदरा रिफाइनरी को रेल मार्ग से जोड़ने की संभावना पर भी विचार किया जा रहा है। रिफाइनरी के इस प्रोजेक्ट में सरकार की ओर से 43,129 करोड़ रुपए का निवेश किया जाएगा और इसकी क्षमता 9 मिलियन टन प्रति वर्ष होगी।